Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके, अ, HPU BEd entrance test के लिए, अ, जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं टीचिंग एप्टीट्यूड के, वो क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी चैनल पे बहुत सारी वीडियोस बन चुकी है, मतलब जो लास्ट ईयर की है, जो प्रीवियस ईयर वीडियोस हैं उनको भी आप चेक कर सकते हो, क्योंकि, अ, जो टीचिंग एप्टीट्यूड है वो चेंज तो हुआ नहीं है, ठीक है। आप उनसे भी आइडिया ले सकते हो, वो बेसिक से स्टार्ट की गई है, है तो ये भी बेसिक ही, बट थोड़े से डिफरेंट क्वेश्चंस हैं, तो फिर क्वेश्चंस रिपीट भी हो सकते हैं, तो आप वीडियोस चेक कर सकते हो, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है आपको ये videos. So let's start. So first question is, why would you like to ask from, uh, ask questions from student in an intermediate mediant manner? तो आप क्यों मतलब, अम, ब्रेक बीच बीच में आप बच्चों से क्वेश्चंस पूछते हो एज अ टीचर, क्यों पूछे, अ, पूछते हो आप ये questions? In order to know whether they are listening carefully और नॉट, इसलिए पूछते हो कि आपको ये पता करना होता है वो सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं। In order to know who among the student has high level of intelligence, ये पता करने के लिए आप पूछते हो कि किस बच्चे में कितनी इंटेलिजेंस लेवल है। In order to know whether the topic being discuss is in, uh, is being understood by the students और नॉट, और D in order to help students. तो आप क्या करते हो, ये इसलिए पूछते हो ताकि आपको ये पता लग सके कि जो आप टॉपिक पढ़ा रहे हो, सबसे मे बी आप इसमें से बोलोगे कि कोई और क्वेश्चन आंसर भी आपको करेक्ट लग रहा है, but the most accurate answer इसमें ये है, पॉजिटिव आंसर ये है कि, अ, मतलब आप ये मान के चल रहे हो आपकी क्लास में सबको सब कुछ सुन रहे हैं, ठीक है। तो आप क्वेश्चंस इसलिए पूछते हो कि आपको ये पता लगे कि आपका टॉपिक क्लियर है बच्चों को कि नहीं है, ठीक है। हमेशा हमको मोस्ट पॉजिटिव आंसर, अ, जो है ऑप्शंस में वो ढूंढना है। Which children would you like to teach, कौन से चिल्ड्रन आप पढ़ाना चाहोगे? Those who are having high levels of, uh, intelligence, वही उन्हीं बच्चों को आप पढ़ाना चाहोगे जिनकी इंटेलिजेंस लेवल बहुत ज़्यादा हाई है। Those who are hard working, जो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं, मेहनत करते हैं, आप उन्हीं बच्चों को पढ़ाना चाहोगे। Those who love discipline, कि जो क्लास में डिसिप्लिन में रहते हैं आप उन्हीं बच्चों को पढ़ाना चाहोगे। या D all types of children. So इसका करेक्ट जो आंसर रहेगा वो डी रहेगा, ठीक है। आपको हर एक बच्चे को पढ़ाना है, बच्चे का लेवल जैसा मर्जी हो, बच्चा हार्ड वर्किंग है नहीं है, डिसिप्लिन है नहीं है, क्योंकि टीचर को पार्शल नहीं होना पड़ता है, टीचर के लिए सारे बच्चे एक बराबर है, ठीक है। तो टीचर को ये नहीं देखना है कि हाई लेवल वाला है तो उसको ही पढ़ाना है, या जो डिसिप्लिन रहता है चुप रहता है उनको ही पढ़ाना है, जो हार्ड वर्किंग है उनको पढ़ाना है, नहीं, टीचर एज अ टीचर आपको सबको साथ लेके चलना है। So D is the correct answer. Next is, if a student comes to you, uh, to ask something related to your studies during your spare time, then you would be, मतलब आपका फ्री पीरियड चल रहा है और बच्चा आ जाए आपसे पूछने के लिए, तो आप क्या करोगे उसको? A reprimand him and tell him to go away, उसको डांट के भगा दोगे, नहीं जी अभी कोई टाइम नहीं है मेरे पास, या आपका भी ये पूछने का टाइम नहीं है, आप उसको भगवा दोगे।
भगा दोगे वहाँ से। B, listen to his problem and defer his solution, its solution, कि उसकी प्रॉब्लम सुन लोगे फिर मतलब सोल्यूशन के लिए बोलोगे चलो ठीक है मैं बता दूँगा, बता दूँगी। नेक्स्ट है C, tell him to that he had better, he had better ask about the that topic in the class the next day, कि आप उसको डांटोगे कि नहीं जी आपको तो या कल पूछ लेना था, वेट नहीं कर सकते थे, मतलब आप उसको ये बोल दोगे। या D, solve his problem there and then, as a teacher आपको वहीं पर there and then वो प्रॉब्लम सॉल्व करनी चाहिए कि बच्चा आया है आपके पास तो आप उसको गुस्सा ना करो, उसको अप्रिशिएट करो और उसको आंसर दो। Next is homework should be given to students. Homework कैसे देनी चाहिए स्टूडेंट को? According to their interest, keeping their ages in view, keeping their intelligence level in view, keeping in view their needs of the final examination. तो आपको क्या करना चाहिए, हमेशा उनकी होमवर्क जब आप देते हो तो बच्चे की इंटेलिजेंस लेवल को देख के देना चाहिए। ये नहीं है कि फिफ्थ क्लास का बच्चा है आप उसको सेवन्थ क्लास का होमवर्क दे रहे हो, क्योंकि होमवर्क मतलब ऐसा है कि थोड़ी सी हेल्प से बच्चे का होमवर्क क्या होता है कि थोड़ी सी हेल्प उसको अगर हिंट उसको प्रोवाइड किया जाए वो होमवर्क कंप्लीट करते हैं। सो फोर्थ का जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा सी। नेक्स्ट है what should be the type of questions being asked by the teacher from the student in the classroom. तो किस टाइप के क्वेश्चंस एक टीचर को पूछने चाहिए क्लासरूम में? Those which may be easily answered by every student, वैसे क्वेश्चंस जो बहुत ईजिली कोई भी बच्चा आंसर कर सकते हैं। Those which may not be easily answered by every student, वैसे क्वेश्चंस जो आ, कुछ ही बच्चे क्वेश्चन कर सकते हैं। Those which help the teacher to जज whether the children are thoroughly understanding the lesson और not. Those which may indicate whether children are impressed by his teaching or not. देखो बच्चों, बच्चों को मतलब टीचर को इम्प्रेस, मतलब टीचर को बच्चे को इम्प्रेस तो करना नहीं है उसकी टीचिंग से, पर आपको कैसे एज अ टीचर आपको वैसे क्वेश्चंस पूछने हैं जिससे आपको ये पता लगे कि आप जो बच्चों को पढ़ा रहे हो वो अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है, so C will be the correct answer. Next question है, if on a certain day children are not in a mood to study then, तो आप क्या करोगे? Then you should be free, they should be freed, आप उनको फ्री रखोगे। They should be ordered to remain seated in the class without talking, कि उनको चुपचाप बैठने को बोल दोगे। They should be told to conduct an interesting activity on that day, कि आप एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी करने को बोल दोगे। The teacher should sit along with them and laugh along with them and have fun. तो आप क्या करोगे एज अ टीचर आपको सी करना है, आपको एक उनको कोई इंटरेस्टिंग एक्टिविटी दे देनी है ताकि प्लेइंग विद लर्न जो है लर्निंग विद प्लेइंग वो कुछ कर सके, ठीक है, प्ले वे मेथड से कुछ सीख सके, कुछ नया सीख सके एक्टिविटी, ठीक है। तो C will be the correct answer. Next है the danger of imitating from the act Emanating from the act of giving harsh punishment to a student is that कि क्यों बच्चों को हार्श पनिशमेंट नहीं दी जाती है। The student in question may beat the teacher, मतलब डर से, बच्चे के डर से कि बच्चा ही वापस मारता है इसलिए टीचर नहीं मारती है उनको या पनिशमेंट नहीं देती है। The student in question may leave the school and join another school, कि बच्चा टीचर से डर के दूसरे स्कूल में भाग जाएगा इसलिए नहीं देती है teacher punishment. The parents of that student can fight with the teacher on this issue, कि पेरेंट्स लड़ने फंस जाएंगे इसलिए नहीं देते हैं। डी है feeling of hatred towards study school teachers may rise in the mind of that student. तो D will be the right answer कि इसलिए नहीं देते हैं मैक्सिमम टीचर्स कि बच्चा क्या डरने लग जाएगा, ठीक है, एक हेट्रेड की फीलिंग उसको स्टडीज स्टडीज़ के टूवर्ड्स आ जाएगी, टीचर्स के टूवर्ड्स आ जाएगी, स्कूल के टूवर्ड्स आ जाएगी। So D will be the correct answer. Next question है, if students are not taking interest in the lesson then the teacher should. अगर बच्चे इंटरेस्ट नहीं ले रहे लेसन में तो टीचर को क्या करना चाहिए? Tell the student that take that taking interest in their study would would amount to their welfare, कि मतलब अगर आप इंटरेस्ट लेते हो तो आपका भला होगा, उसमें हमारा कुछ नहीं होगा, ठीक है। Ask them why they are not taking interest in the lesson, पूछो कि क्यों नहीं ले रहे हो आप इंटरेस्ट। नेक्स्ट find himself find out the causes for lack of interest and remove such causes, कि खुद टीचर पेन लेता है कि कि वो खुद फाइंड आउट करते हैं कि क्या कॉजेज़ हैं, क्या लैक, बच्चा क्यों लैक कर रहा है अपने इंटरेस्ट में, और उन uh, मतलब थ्रू सर्वेज या क्वेश्चंस के थ्रू वो ये फाइंड आउट करते हैं और उस कॉज को रिमूव करते हैं। या file a complaint with the principal in this context, कि बच्चों की कंप्लेंट लेके प्रिंसिपल के पास ही चले गए जी, पढ़ नहीं पढ़ नहीं रहे हैं ये बच्चे। So C will be the right answer. Next है the aim of the teacher is to, तो टीचर का एम क्या है? Help the students to get through examination, कि बच्चों को एग्जाम से पास करवाना है, वो टीचर का एम होना चाहिए। मेक स्टूडेंट डिसिप्लिन्ड, बच्चों को डिसिप्लिन्ड बनाना है, ये एम है। Develop the talents of the student, बच्चों के टैलेंट्स को डेवलप करना है और अच्छे से इन्हेंस करना है। Create a society oriented feeling among students. सब कुछ सारे ऑप्शंस करेक्ट है, बट मोस्ट करेक्ट है सी वाला, कि बच्चे के टैलेंट को, अब हर बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं होता, हर बच्चा मतलब एक ही चीज़ में अच्छा नहीं होता है, वो किसी और चीज़ में भी अच्छा होता है, उस चीज़ को एज अ टीचर आपको इन्हेंस करना है, उस चीज़ को डेवलप करना है, उस चीज़ को बच्चे को बताना है कि आप इस चीज़ में भी अच्छे हो, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं आपसे पढ़ाई नहीं हो रही तो आप इस चीज़ में फोकस कर सकते हो। C is the right answer. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which of the following is the best method of teaching. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी है, प्रोजेक्ट मेथड, ठीक है। आंसर वेरी करते हैं, ऑप्शंस कुछ और होंगे तो वेरी करेंगे। डी भी audio visual method is also one of the best method, ठीक है। प्रोजेक्ट मेथड इसलिए बोला गया है यहाँ पर बेस्ट क्योंकि बच्चे को खुद आप प्रोजेक्ट्स बनाने को देते हो, बच्चों एक्सप्लोर करता है उस चीज़ को, ठीक है। जो आप नेचर वॉक्स वाले मतलब नेचुरल जो करते हैं, प्रोजेक्ट्स देते हैं उसमें बच्चा क्या होता है, देख के सीखता है, करके सीखता है। सो प्रोजेक्ट मेथड इसलिए बोला गया है। सो, इस वीडियो में हम ये दस क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे, अगली वीडियो में अगले दस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आई होप आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही हो। अगर आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल थी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। ऐसे ही आपको डेली अब वीडियोस मिलती रहेगी दस दस क्वेश्चन की, एंड जो कि आपको बीएड एंट्रेंस टेस्ट में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। So that's all for today, thank you so much.